ओम स्री गनेश राइन अमदोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 जून सौंबार की रासी फलके बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-क चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको साबधान नहेना होगा इनकी love life कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा विजनी शर्व यापार कैसा रहेगा और स्वास्तगी महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहीगा करकराशी वालो के लिए सवंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आप के लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आपके वित्य इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुकूल है आपकी महनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आएंगे विवायोग्य लोगों के लिए किसी अच्छे रिष्टे संबंदित बात चीत घर में सुरू हो सकती है दोस्तो समाज वे रिष्टेदारों में आपके प्रभाव साली व्यक्तित्व वे सरल स्वयभाव की वज़े से मान प्रतिष्टा बनी रहेगी समय कुछ मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परन्तु उसे बहतरिन बनाना आपका काम है कुछ समय से नजदी के रिष्टेदारों के बीच जो गिले शक्वे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जाएंगे और रिष्टे में दोबारा मधुरत आएगी प्रतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविश्य के लिए बहुती संबंदित वस्तू के भी खरीदारी होगी कोई कीमिती उपवार भी आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेत्र में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी महनत से अपने कारे पर प्रियासरत रहें अपने उस आत्म बल वे आत्म विश्वास में वरत दी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भाग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तों बात कर लेती हैं जापके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दो पर कोई आपका नुकसान कर सकता है इसलिए साफधान रहें घर के किसी बुजर्गों के स्वास्त को लेकर भी आज चिंता रहेगी डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है दोस्तों साती साथ आपको भी अपने स्वयभाव से एगो को खत्म करना होगा जिससे प्रेसानि जल्द ही हल होंगी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरे से विचार आप अवश्य करें किसी दुखत समाचार मिलने से कुछ समय के लिए मन में उदासी और नकारत्मक विचार उठ सकते हैं परन्तु आप जल्द ही सहज हो जाएंगे विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फालतु गलत फैमियों पर अधिक ध्यान देंगे अपने महत्पपून कागजातों को बहुती अधिक समाल कर रखें क्योंकि अगर खो गए तो प्राप्ती नामुम्किन लग रही है घर में भी छोटी सी बात पर एकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है इसलिए जादा क्रोध करने से बचें दोस्तों सामाजिक गति विदियो पर अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आपसे नाराज रह सकते हैं परंतु इन बातों पर ध्यान ना देकर आप अपने कर्म पर लगे रहें परंतु घर के वरिष मजबूत होंगे प्रेम संबंद मर्यादा पूर्ण रखें किसी विपरीद लिंगी मित्र के अचानक ही मिलने से आपको आश्चर जनक प्रसन्नता महसूस होगी घर परिवार का वातावरन आज बहुती शुकद रहेगा पती पतनी का आपसी सयोग घर में शुक्षांती बन बन रहे हैं जीवन साती का आपको आपके कारों में पूर्ण रूप से शहयोग प्राप्थ होगा तथा घर में भी शकारात्मक वातावरन बना रहेगा दोस्तों साथी साथ अपनी व्यस्तता में से कुछ समय परिवार वे बच्चों के लिए भी निकालना आपके लिए अधिक बड़ेगी दोस्तों बात कर लेते हैं अज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों वैवशाय में अभी वरतमान परिस्तितियां का प्रभाब बन रहा है धन संबंदित लेने दिन में बहुत अधिक आप सावधानी रखें क्योंकि धोका होने की भी संभावना लग रही हैं नोकरी पेशा व्यक्तियों के आफिस का माहोल भहुती आज सांती पूर्ण बना रहेगा कार्य छित्र में अगर किसी प्रकार का निवेश करने की आप सोच रहे हैं तो आज उस कार्य को भहुती गंभीरता से अंजाम दें इससे आपको भैतरीन रि दूसरों के हस्तोषेप से करमचारियों के बीच फूट पैदा हो सकती है इसलिए अपने निर्ण को प्रातिमिक तादे तथा वैवसाइक गतिविद्यों पर भी अपनी पैनी नजर रखें साथी साथ नोकरी पेशा व्यक्ति भी आफिस में पॉल्टिक्स के सिकार हो सकते ह थोड़ा सावधान रहें दोस्तों साथी साथ आज आप किसी कारणों से कार्य छेत्र में अधिक समय नहीं दे पाएंगे परंतु सेयोगियों और करमचारियों का आपको उचित सपोर्ट मिलेगा नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने उच अधिकारियों का पूर्ण फीगंभीरता से लें नोक्री पेशा व्यक्तियों को भी उनकी कर चमता के लिए परेवॐत्व प्राप्त होगा जिसकी वज़ेसे उन का मन बहुती प्रसं रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं अगल आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपका स्वास्त अच्छा समय रहने वाला है दोस्तो साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो हम आपको जो इस उपाय को बताने जा र पहले आप एक लोटे में दूद या फिर जल भरकर अपने सिरहाने रखें और फिर सो जाएं और जिहां दोस्तो इसके बाद आप अगली सुबा यानि मंगलवार की सुबा जल्दी उठें इसनान आदी से निर्वत्र होने के बाद आप उस लोटे को भगवान भोलेनात का इस जल्द प्रसन होंगे और आपकी समस्त मनों कामनों को पूर्ण करेंगे जहां दोस्तो आप इस सुपाय को अवश्य करें आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान भोलेनात का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स वोक्स में जै बोले ना तवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद